लॉकडाउन के दूसरे चरण के लिए जारी हुए दिशा निर्देश। 20 April के बाद सरकारी आकलन के बाद चुने हुए क्षेत्रों में स्वास्थ्य, कृषि और बागवानी समेत अन्य गतिविधियों को मिलेगी अनुमति। कारपेंटर, प्लम्बर, मोटर मैकेनिक और अन्य स्वरोजगार से जुड़े लोग भी शुरू कर सकेंगे कारोबार। कोविड 19 से निपटने के लिए केंद्र ने राज्यों को जारी किए दिशा निर्देश। लॉकडाउन से संबंधित संशोधित दिशा निर्देश पर सख्ती से अमल सुनिश्चित करने को कहा। नाकाम रहने पर 20 April से दी जाने वाली छूट होगी वापस। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा, भारत में अब तक सामुदायिक स्तर पर संक्रमण नहीं। देश में 170 जिलों को हॉटस्पॉट और 207 को गैर हॉटस्पॉट के रूप में बांटा गया। हॉटस्पॉट के इलाकों में होगा डोर टू डोर सर्वे। देश में कोरोना एक्टिव मामलों की संख्या दस हजार एक सौ सत्तानवे, अब तक तीन सौ बयानवे लोगों की हुई मौत। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने विश्व स्वास्थ्य संगठन के अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए की उच्च स्तरीय बैठक। केंद्रीय मंत्री ने कहा, भारत में हालात बाकी देशों के मुकाबले बेहतर। भारत में कोविड 19 से जारी जंग में WHO की पोलियो निगरानी टीम और अन्य फील्ड कर्मचारियों का मिला साथ। विदेश मंत्रालय ने की यूएससीआईआरएफ की भारत में कोविड 19 प्रोटोकॉल पर भ्रामक रिपोर्ट फैलाने की निंदा। कहा, आयोग को वायरस के खिलाफ जारी लड़ाई में धार्मिक रंग जोड़ना करना चाहिए बंद। गुजरात के अस्पतालों में कोई धर्म आधारित अलगाव नहीं। WHO ने अमेरिका के राष्ट्रपति द्वारा फंडिंग रोकने के निर्णय पर जताया खेद। अमेरिकी राष्ट्रपति ने WHO पर शुरुआती समय में सही जानकारी न देने और भयानक गलती का लगाया आरोप। दुनिया भर में कोविड 19 से संक्रमित व्यक्तियों का आंकड़ा 20 लाख के पार, एक लाख चौंतीस हजार से अधिक लोगों की हुई मौत। देश में इस साल सामान्य रहेगा मानसून। जून से सितंबर के बीच दीर्घावधि औसत का 100 फीसदी बारिश होने की संभावना। कृषि और अर्थव्यवस्था के लिए मानसून रहेगा मददगार। नमस्कार, समाचारों में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं जया सिन्हा। लॉकडाउन के दूसरे चरण में सरकार ने जान है जहान है के मंत्र के तहत गरीब कमजोर वर्गों के साथ ही जरूरी चीजों से जुड़ी तमाम आर्थिक गतिविधियों को छूट दी है। सरकार की इस पहल का सभी ने स्वागत किया।
बुधवार को सरकार ने कोरोना वायरस के कारण लगाए लॉकडाउन के दूसरे चरण के लिए नए दिशा निर्देश जारी कर दिए। इन दिशा निर्देशों में अर्थव्यवस्था से जुड़े कई अहम क्षेत्रों को लॉकडाउन 2.0 में काम करने की छूट देने की बात कही गई है। इसके अनुसार सरकार ने जान है, जहान है के मंत्र के तहत गरीब, कमजोर वर्गों के साथ ही जरूरी चीजों से जुड़ी तमाम आर्थिक गतिविधियों को छूट दी है। सरकार द्वारा जारी इन दिशा निर्देशों और लॉकडाउन बढ़ाने का उद्योग जगत से जुड़े लोगों सहित किसानों और दुकानदारों ने स्वागत किया है।
I think this is fantastic. Besides all the essential essential stuff. So it's like a uh, uh, when you look at it, it's like uh, essential plus one. Okay, and I hope soon by by May uh, second or when they do the next review, it will be essential plus one plus two, and so on and so forth. And that's how we'll grow up.
Look forward now to what he said in his first address about the Economic Task Force coming out with its uh, recommendations and, and incentives or the fight against uh, the economic battle and the livelihood battle going forward.
We welcome the step of the Prime Minister that it has been extended. However, all this is in the interest of Indians, interest of everybody.
This is a welcome step in balancing lives and livelihoods. This has also been a demand from the players in the economy, including industry. So many of the Confederation of Indian Industries recommendations have been included in gradually starting off economic activity in the country while maintaining full safety and all precautions.
I think the guidelines are very, um, very valid and very useful because they clearly lay out what sectors can open, what can't. Given the need of the hour is that the economy also has to revive.
20 April से जिन गतिविधियों को मंजूरी दी गई है उनमें कृषि, बागवानी गतिविधियां, खेतों में काम कर रहे किसान और कामगार भी शामिल हैं, जो सरकार के इन निर्देशों का स्वागत कर रहे हैं।
ये सरकार के लिए अच्छा है कदम है। और हमारे यहाँ ढाई करोड़ जो लेबर है पूरे हिंदुस्तान में डायरेक्टली भट्ठा इंडस्ट्री के साथ इन्वॉल्व है। और ये बीस बाईस तारीख से हमें लेबर डिपार्टमेंट से इंस्ट्रक्शन आ रही थी कि आपने लेबर का खर्चे का और सारा ध्यान रखना है। हम ध्यान हमने ध्यान रखा भी।
ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਕਿ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਆਪਣਾ ਬਿਹਤਰ ਆ। ਕੋਈ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਲਈ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜੇ ਜੇ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਇਹ ਆਪਣੀ ਬਿਜਾਈ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਦੇਸ਼ ਖਾਏਗਾ।
गृह मंत्रालय ने कहा है कि जिन उद्योगों को अनुमति दी जाएगी उन्हें सामाजिक दूरी के नियमों का पालन करते हुए अपने परिसरों के भीतर या आसपास की इमारतों में कामगारों के रहने की व्यवस्था करनी होगी। कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि सरकार द्वारा जारी किए गए दिशा निर्देश लॉकडाउन के दौरान अर्थव्यवस्था को मजबूती प्रदान करने के लिहाज से काफी अहम है।
और स्वास्थ्य मंत्रालय की प्रेस कॉन्फ्रेंस की बड़ी बातें यहाँ पर आपको बताएँ तो इस वक्त कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस रही स्वास्थ्य मंत्रालय की, उसमें क्या कुछ निकल कर आया। संक्रमण की अधिकता वाले 170 हॉटस्पॉट जिले चिन्हित किए गए हैं और ये वो जिले हैं, हॉटस्पॉट हैं जिनमें किसी क्षेत्र में संक्रमण की दर अधिक है या मरीजों की वृद्धि दर दोगुना तक पाई गई है। और संक्रमण के प्रभाव वाले 207 जिले संभावित हॉटस्पॉट की श्रेणी में रखे जा सकते हैं। ये जिले हॉटस्पॉट तो नहीं है, लेकिन संक्रमण की वृद्धि दर यहाँ पर ज्यादा है। इन जिलों में संक्रमण की वृद्धि दर अपेक्षाकृत ज्यादा पाई गई है और सर्वाधिक संक्रमण प्रभावित इलाकों में मरीजों की शीघ्र पहचान करने के लिए घर घर जाकर अब सर्वेक्षण स्वास्थ्य और राजस्व विभाग के अधिकारी घर घर जाकर खांसी, बुखार और सांस की तकलीफ वाले मरीजों की पहचान करेंगे। अधिकारी ये सुनिश्चित करेंगे कि इनमें कोरोना वायरस का संक्रमण तो नहीं है। गैर हॉटस्पॉट वाले 207 जिलों में पूरा प्रयास होगा कि ये जिले हॉटस्पॉट की श्रेणी में शामिल ना होने पाएं। जिलों में स्थानीय स्तर पर भी संक्रमण को रोकने के लिए ऐसे क्षेत्रों को चिन्हित किया गया है जहां कम से कम 15 संक्रमित मरीज पाए गए हों। इन क्षेत्रों को क्लस्टर के रूप में चिन्हित कर इनमें संक्रमण रोधी अभियान तेज करने के निर्देश हैं। देश में सामुदायिक स्तर पर कोरोना वायरस का संक्रमण फिलहाल नहीं है और संक्रमित मरीजों के स्वस्थ होने की दर बढ़ रही है और ये एक अच्छा संकेत यहां पर सामने आया है। देश में अभी मरीजों के स्वस्थ होने की दर बढ़कर 11.4% हो गई है। कैबिनेट सचिव की अध्यक्षता में राज्य और जिला स्तरीय अधिकारियों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक की गई। गृह मंत्रालय द्वारा बुधवार को जारी दिशा निर्देशों का पालन सुनिश्चित कराने पर अब जोर होगा। और भारत में कोरोना वायरस के कुल मामलों की संख्या बढ़कर 11,933 हो गई है। इस वक्त देश में कुल सक्रिय मामलों की संख्या दस हजार एक सौ सत्तानवे है। कोरोना के चलते अब तक तीन सौ बयानवे लोगों की मौत हुई है, तो वहीं एक हजार तीन सौ तैंतालीस लोगों को इलाज के बाद छुट्टी मिल गई। तो कोविड उन्नीस के ताजा आंकड़े इस वक्त आपके सामने हैं स्क्रीन पर। 11,933 कुल संक्रमित मामले हैं, लेकिन कुल सक्रिय मामलों की बात करें तो दस हजार एक सौ सत्तानवे है, क्योंकि एक हजार तीन सौ तैंतालीस लोगों को इलाज के बाद ठीक हो गए हैं वो और उन्हें घर भेज दिया गया है, उनकी छुट्टी हो गई है। लेकिन तीन सौ बयानवे मौतें इस वक्त देश भर में दर्ज की गई हैं। और महाराष्ट्र में कोरोना से सबसे ज्यादा लोग संक्रमित हैं। कल 232 मामले दर्ज किए गए हैं। अब तक 2916 लोग इस वायरस से संक्रमित पाए गए हैं। इस बीच राज्य के मुख्यमंत्री कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट अस्पतालों के सीईओ से उन्होंने मुलाकात की और इस पर और जानकारी के साथ जुड़ रही है हमारे साथ मुंबई से संवाददाता श्यामा।
श्यामा, अगर हम बात करें महाराष्ट्र की तो लगातार वहाँ पे कोरोना का कहर जारी है, लेकिन बुधवार को थोड़ी राहत मिली। लगातार जिस तरह से मामले सामने आ रहे थे, 232 मामले उसकी तुलना में कम है। ऐसे में किस तरह से देख रहे हैं कि राज्य में इस वक्त युद्ध स्तर पर कोशिश की जा रही है कि कोरोना के फैलाव को रोका जा सके?
जी बिल्कुल, महाराष्ट्र में हमने देखा था कि लॉकडाउन के अलावा कई सारे ऐसे कदम उठाए जा रहे हैं जिसकी वजह से संक्रमण को है वो रोका जा सके। कल भी हमने देखा कि जो, जो नए केसेस आए हैं उससे ज्यादा लोग अभी तक ठीक हो चुके हैं। कम से कम 300 के अराउंड है ये आंकड़ा जहां तक जो लोग ठीक हुए हैं और घर जा चुके हैं। तो ये एक अच्छी बात है कि जितना आंकड़ा, क्योंकि हम देख रहे हैं कि हम 3000 की तरफ में पहुंच रहे हैं जो पॉजिटिव केसेस है, लेकिन उसमें से 300 लोग ठीक हो चुके हैं। साथ ही अगर जिस तरीके से आपने बताया कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री, उन्होंने कल कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स के सीईओ के साथ में भी एक बैठक ली, तो साथ ही उन्होंने इन विषयों पर भी चर्चा की कि किस तरीके से आने वाले समय में इस कर्व को फ्लैटन कर सके, क्योंकि बार-बार हम सुन रहे हैं कि जो लॉकडाउन किया जा रहा है, लोगों को कहा जा रहा है कि घर में रहें, वो इसीलिए कि संक्रमण का चेन जो है वो तोड़ा जा सके और ये फैलाव का जो कर्व है उसको पूरी, पूरी तरीके से फ्लैट किया जा सके। साथ ही किस तरीके से ट्रीटमेंट किया जाए, क्योंकि महाराष्ट्र में हमने देखा है कि जो मोर्टेलिटी रेट है, डेथ रेट है, वो भी पूरे देश में सबसे ज्यादा है। तो इस डेथ रेट को कैसे नीचे लाया जाए, साथ ही जो लोग क्रिटिकली इल होते हैं, जो लोग बहुत ज्यादा कोमॉर्बिडिटीज हैं उन्हें, दूसरी बीमारियां हैं और ज्यादा चिंताजनक स्थिति है उनकी स्वास्थ्य की, कि उन्हें कैसे ठीक किया जाए, इन विषयों के ऊपर में चर्चा हुई है। साथ ही ये भी हमने देखा कि बार-बार मुख्यमंत्री जो हैं वो रिव्यू कर रहे हैं सिचुएशन को, नए दिशा निर्देश दिए जा रहे हैं बीएमसी को या अब दूसरी जगहों पर भी महाराष्ट्र में डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी दिए जा रहे हैं।
जी
तो एक तरीके से जब प्रधानमंत्री ने जब बताया कि महाराष्ट्र में और साथ-साथ पूरे ही देश में लॉकडाउन को एक्सटेंड किया जा रहा है, तो इस लॉकडाउन को स्ट्रिक्टली पालन और ज्यादा कड़ी तरीके से हम देख रहे हैं कि महाराष्ट्र में रोज नए मामले आ रहे हैं जहां पर लोग जो अननेसेसरली बाहर घूम रहे हैं उनके ऊपर कार्रवाई हो रही है, उन्हें बुक किया जा रहा है। तो एक तरीके से एक कड़ा संदेश दिया जा रहा है कि घरों में रहिए और सुरक्षित रहिए।
बिल्कुल श्यामा, बहुत बहुत शुक्रिया इस जानकारी के साथ जुड़ने के लिए। तो लगातार महाराष्ट्र की बात करें तो वहाँ काफी कड़ाई से पालन करने की कोशिश की जा रही है लॉकडाउन, साथ ही साथ लगातार बैठकों का दौर भी जारी है कि किस तरह से इसके जो कर्व को और ज्यादा बढ़ने ना दिया जाए कोरोना संक्रमण के। और कोविड उन्नीस संक्रमण से बचाव के उपायों पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने विश्व स्वास्थ्य संगठन के अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए एक उच्च स्तरीय बैठक की।
बाद में उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि देश में हालात नियंत्रण में हैं और भारत बाकी दुनिया में से बेहतर स्थिति में है।
Our incidence is per million the lowest in the whole world. It ranges between 4 to 8. At different times it has ranged like that. Although for many of these countries it is in few thousands, 2,000, 3,000, 1,000, like that. Right now we are quite well placed in the sense that we know our enemy. We also know where our enemy is. And the talk about these hotspots is, I think I must congratulate our surveillance people, our IDSP people, our WHO people, all those who are involved in this, and particularly all our state governments, that we have been able to pinpoint where the virus is right now.
और भारत में पोलियो के खिलाफ लड़ाई में जीत हासिल करने में अहम भूमिका निभाने वाले उपायों को अब कोरोना वायरस से जारी जंग में इस्तेमाल किया जाएगा। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय और विश्व स्वास्थ्य संगठन ने बुधवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि संगठन के राष्ट्रीय पोलियो सर्विलांस नेटवर्क और अन्य फील्ड स्टाफ को कोरोना से जंग में व्यवस्थित तरीके से तैनात किया है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि भारत और WHO साथ में अपनी योग्यता और क्षमता का नमूना दिखा चुके हैं और हम पोलियो से छुटकारा पाने में कामयाब रहे थे। उन्होंने कहा कि फील्ड में मौजूद आईडीएसपी, राज्य के रैपिड रिस्पांस दल और WHO सभी कोरोना से जंग में योद्धा हैं। संयुक्त प्रयासों के साथ हम कोरोना को हरा सकते हैं और लोगों की जान बचा सकते हैं। डॉक्टर हर्षवर्धन के साथ WHO दक्षिण पूर्व एशिया के क्षेत्रीय निदेशक डॉक्टर पूनम खेत्रपाल सिंह ने भी WHO और बाकी स्टाफ को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय पोलियो सर्विलांस प्रोजेक्ट ने पोलियो को समाप्त करने में प्रमुख भूमिका निभाई थी और समय रहते महत्वपूर्ण और सही डाटा उपलब्ध कराया था, जिनसे सही नीतियां बनाने में सफलता मिली थी। उन्होंने कहा कि इस समय अपने पूरे अनुभव, ज्ञान और योग्यताओं को इस्तेमाल करने का है, जिससे कोरोना वायरस महामारी से चल रही जंग को जीता जा सके। हमारे साथ और जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं संवाददाता नितेंद्र सिंह। नितेंद्र, यहाँ पर साफ तौर पर रणनीति में बदलाव होता नजर आ रहा है। जिस तरह से पोलियो को हराने में हमने पूरे विश्व के सामने एक मिसाल कायम की थी, वही मॉडल हम यहाँ अपनाकर कोरोना को भी हरा सकते हैं। क्या कुछ और अपडेट रहा, क्या कुछ और जानकारी इस वक्त दी?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि पोलियो और चेचक दो ऐसे चीज हैं जो भारत ने उस पर विजय पाई है और ये माना जा रहा था कि बहुत ही असंभव है भारत जैसे देश में जहाँ पर आबादी इतनी बड़ी है और जिस तरीके से विस्तार है हमारा, पहाड़, नदियां और तमाम मैदान के इलाके हैं, तो सुदूरवर्ती इलाकों में जहां पहुंचना बहुत नामुमकिन है, तो ऐसे में बहुत आश्चर्य हो रहा था उस वक्त भी जब पोलियो पे सरकार काम कर रही थी और तमाम एजेंसियां काम कर रही थी। ठीक उसी तरीके से चैलेंज इस वक्त भी है कि कैसे कोरोना को रोका जाए, कैसे उसको एक तरह से कंट्रोल किया जाए। तो भारत ने ये पोलियो के दौरान, चेचक के दौरान ये जो रणनीति अपनाई थी, कुछ ऐसी ही रणनीति यहाँ भी अपना रही है। खासतौर पे अपने जो कम्युनिटी है उसको इन्वॉल्व करके अपने जितने भी फील्ड पे काम करने वाले लोग हैं, इंटीग्रेटेड डिजीज सर्विलांस प्रोग्राम बहुत स्ट्रांग है भारत में, जहां पर के ग्राउंड लेवल पे कार्यकर्ता जो स्वास्थ्यकर्मी हैं, जो सिविल सोसाइटी के लोग हैं, वो काम करते हैं और घर घर जा करके जिस तरीके से पोलियो का दो बूंद जिंदगी बच्चों को मतलब पिलाया जाता था दो बूंद, उसी तरीके से घर घर जाके सर्वे किया जा रहा है और उसी रणनीति के तहत जब लोग इन्वॉल्व होते हैं तो इस बीमारी के बारे में जागरूक भी होते हैं और जो लोग अगर प्रभावित है, संक्रमित है, उनका ट्रीटमेंट किया जाता है ढूंढ ढूंढ करके। तो ये तमाम ऐसी रणनीति है जो अपनाया जा रहा है और यही वजह है कि जो कल क्षेत्रीय डब्ल्यू एच ओ के क्षेत्रीय अधिकारियों की बैठक किए थे स्वास्थ्य मंत्री, तो उसमें इस बात का जिक्र हो रहा था और डब्ल्यू एच ओ के लोग भी इसमें मिलकर के काम कर रहे हैं। इसके अलावा जितनी भी सिविल सोसाइटी है, एनसीसी के लोग हैं, वो तमाम लोग हैं जो इसमें इन्वॉल्व है, उनके साथ उनकी तारीफ की गई कि कैसे वो लोग ग्राउंड वर्क कर रहे हैं और लोगों के घर घर तक जाकर के इस बात का संदेश दे रहे हैं। तो जया, एक निश्चित तौर पे यह रणनीति बड़ी कामयाब मानी जाती है जब, जब कम्युनिटी इन्वॉल्व होता है और समुदाय के लोग आपस में आगे आकर के इस बीमारी के लड़ने में सहयोग करते हैं।
जी बिल्कुल नितेंद्र, बहुत बहुत शुक्रिया इस जानकारी के साथ जुड़ने के लिए। तो लगातार जो कोरोना के खिलाफ है वो जंग जारी है और लगातार तमाम तरह के नए प्रयासों की कोशिश की जा रही है पूरे अनुभव और ज्ञान के साथ किस तरह से इस महामारी को हम हरा पाएं। और विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अनुराग श्रीवास्तव ने एक सवाल के जवाब में कहा कि भारत में धार्मिक आधार पर आलोचनात्मक टिप्पणी सही नहीं है। उन्होंने ये बात भारत पर अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता संबंधी अमेरिकी आयोग यूएससीआईआरएफ द्वारा एक ट्वीट के बाद कही। उन्होंने साफ किया कि यूएससीआईआरएफ गलत सूचनाएं प्रसारित कर रहा है कि कोविड 19 के प्रसार से निपटने के लिए मेडिकल किट में भेदभाव किया जा रहा है, लिहाजा कोरोना के खिलाफ भारत की लड़ाई को धार्मिक रंग देना बंद किया जाए। गुजरात सरकार ने पहले ही साफ कर दिया है कि धर्म के आधार पर अस्पतालों में कोई भेदभाव नहीं किया जा रहा है। और भारतीय मौसम विभाग ने मानसून को लेकर दीर्घ अवधि अनुमान जारी किया है। इस साल मौसम विभाग ने मानसून सीजन यानी जून से सितंबर के दौरान 100 फीसदी यानी सामान्य बारिश होने की उम्मीद जताई है। सामान्य बारिश को कृषि क्षेत्र और देश की अर्थव्यवस्था के लिए बेहद महत्वपूर्ण माना जा रहा है।
कोरोना महामारी के संकट के बीच देश में मानसून के मोर्चे पर अच्छी खबर है। दक्षिण पश्चिम मानसून के इस साल सामान्य रहने की संभावना है। मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक मानसून की अवधि यानी जून से सितंबर के बीच दीर्घावधि औसत का 100 फीसदी बारिश होगी। गौरतलब है कि छियानवे से 104 फीसदी बारिश को सामान्य बारिश माना जाता है।
Monsoon will be normal this year. So, uh, quantitatively 100 percentage of long period average.
ये अच्छा न्यूज़ है, it's good news for all of us and we will update our forecast in end of May and uh, by, by that time we will be able to tell uh, more details about regional, uh, how the regional distribution of monsoon rainfall will be.
देश में 1961 से 2010 के बीच की बारिश को दीर्घावधि औसत बारिश माना जाता है, जिसकी मात्रा 88 सेंटीमीटर होती है। मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक मानसून के बाद के हिस्से में कमजोर ला नीना परिस्थिति विकसित होने की संभावना है, जिसे मानसून के लिए अच्छा माना जा रहा है।
हमारा ये उम्मीद है कि इंडियन ओशन डाइपोल और ये जो एंसो कंडीशन न्यूट्रल है अभी, ये मानसून सीजन के टाइम भी न्यूट्रल रहेंगे। Later part of monsoon season पे लानिना कंडीशन का पॉसिबिलिटी हो सकता है।
देश में चार महीने के दक्षिण पश्चिम मानसून की शुरुआत 1 जून को केरल में आगमन के साथ होती है। हाल के वर्षों के आंकड़ों के आधार पर मौसम विभाग ने अलग-अलग इलाकों में मानसून के आगमन और प्रस्थान की सामान्य तिथियों में कुछ बदलाव किया है। केरल में मानसून आने की सामान्य तिथि पहले की तरह 1 जून ही रहेगी, जबकि पश्चिमोत्तर भारत में ये तिथि 15 जुलाई की बजाय 8 जुलाई होगी। पश्चिमोत्तर भारत में मानसून के प्रस्थान की सामान्य तिथि 1 सितंबर की बजाय 17 सितंबर होगी, जबकि दक्षिण भारत में ये तिथि पहले की ही तरह 15 अक्टूबर रहेगी। Nishant Saurabh, DD news, Delhi.
तो मौसम विभाग के मुताबिक इस साल मानसून सामान्य रहेगा। दक्षिण पश्चिम मानसून के बारे में पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के सचिव एम राजीवन से बात की हमारे संवाददाता निशांत सौरभ ने।
इस वक्त हमारे साथ हैं मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के सेक्रेटरी डॉक्टर एम राजीवन, उनसे बात करते हैं। सर, अभी जो फोरकास्ट जारी किया गया है उसके हिसाब से अगर बात करें तो इस साल मानसून में जो सीजनल रेनफॉल है वो क्या रहेगा?
हमारा फोरकास्ट में भी monsoon will be normal this year, तो quantitatively hundred percentage of long period average. ये अच्छा न्यूज़ है, it's good news for all of us and we will update our forecast in end of May and uh, by, by that time we will be able to tell uh, more details about regional, uh, how the regional distribution of monsoon rainfall will be.
Sir, ये कितना पॉसिबिलिटी है कि नॉर्मल रहेगा या बिलो नॉर्मल और डिफिशियंट या एक्सेस, एक्सेस रेनफॉल का क्या पॉसिबिलिटी?
Yeah, normal, normal monsoon के लिए almost 41 percentage probability है, it's almost half of the pro-, pro-, probability for normal monsoon. Deficient monsoon के लिए which is less than hundred ninety percentage of long period average, which is called deficient, and for that probability is very small, it's only nine percentage probability. So probability ज़्यादा है वो नॉर्मल मानसून के लिए।
मतलब नॉर्मल मानसून का ज़्यादा है तो मतलब एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए और इकोनॉमिक
अच्छा है एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए it will help agriculture, it will have a good crop yield and if everything else goes very well, and also it will it should help the economic growth.
सर, अगर जून से लेकर सितंबर के बीच का के रेनफॉल की बात करें तो क्या अभी ये अनुमान लगाया जा सकता है कि शुरू में कैसा रहेगा मानसून या फिर लेटर पार्ट में कैसा?
अभी अभी बहुत जल्दी है एक्चुअली, वो मई में हम लोग ये डिटेल्स पता कर सकते हैं। एंड वो स्पेशली ऑनसेट कैसा होगा, प्रोग्रेशन प्रोग्रेस ऑफ मानसून कैसा होगा, and also the regional distribution of monsoon कैसा होगा, वो सब हम लोग मई एंड में नहीं तो फर्स्ट वीक ऑफ जून में we will release the forecast.
कुछ कुछ इलाकों में मानसून ऑनसेट और विड्रॉल के डेट्स में भी आप लोगों ने कुछ चेंजेस किया, वो क्या है?
अभी इसे हमारा existing normal monsoon onset dates और विड्रॉल डेट्स बहुत पुराना डेटा से ही हम लोग किया है, वो भी वो 149 स्टेशन से किया, इसलिए हम लोग रिवाइज किया with more number of station, almost हम 3000 स्टेशन यूज करके हम लोग ग्रिडेड डेटा बनाया। From gridded data we have done seventy sixty one to two thousand nineteen में हम लोग डेटा यूज़ करके किया। इसमें हम लोग बहुत चेंजेस का we are seeing lot of changes, specially over central parts as well as eastern parts of India में बहुत मानसून अभी लेट आनसेट हो रहा है। एंड केरला में मानसून आनसेट सही में first June and specially north west India में बहुत जल्दी आ रहा है, लेकिन विड्रॉल डेट में केरला मानसून वो specially for north west India में बहुत देरी से अभी चल रहा है। अभी normally first September it withdraws, now it's almost seventeen September, so almost दस ten to fifteen days of delay. That mean monsoon उधर ज़्यादा टाइम वो इस एक्टिव नॉर्थ वेस्ट इंडिया में ज़्यादा एक्टिव हो रहा है।
तो ये थे मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के सेक्रेटरी एम राजीवन, जिनका कहना है कि इस साल मानसून सामान्य रहेगा, सौ फीसदी मानसून बारिश होने की संभावना है और इसका असर जाहिर तौर पर देश की अर्थव्यवस्था पर सकारात्मक असर पड़ेगा और किसानों के लिए भी ये बेहद फायदेमंद रहेगा। कैमरा पर्सन योगेश के साथ निशांत सौरभ, डीडी न्यूज़, दिल्ली।
तो मानसून के आगमन को लेकर अच्छी खबर यहाँ पर। और विश्व स्वास्थ्य संगठन ने अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप द्वारा संगठन को दिए जाने वाले अनुदान पर रोक लगाने संबंधी फैसले पर दुख जताया है। ट्रंप ने कोविड 19 महामारी की रोकथाम के लिए उठाए जाने वाले कदमों को लेकर WHO की भूमिका की आलोचना की थी। इस बीच दुनिया भर में कोरोना के कारण होने वाली मौत का आंकड़ा एक लाख चौंतीस हजार के पार चला गया है। वहीं 20 लाख से अधिक लोग कोविड 19 की चपेट में आ चुके हैं। राहत की बात यह है कि अब तक 5 लाख लोग उपचार के बाद ठीक हो गए हैं। और अमेरिका का फंडिंग रोकने का फैसला दुखद यहाँ पे WHO की तरफ से आया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने ट्रंप के इस निर्णय पर दुख जताया है और गौरतलब है कि ट्रंप ने WHO पर शुरुआती समय में सही जानकारी न देने और भयानक गलती का आरोप लगाया था। दुनिया भर में इस वक्त जिस तरह से लगातार लोगों की संख्या बढ़ रही है, ऐसे में इस तरह का जो आया है फैसला उस पर दुख जताया है WHO ने। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने ट्रंप के निर्णय को लेकर अपना एतराज व्यक्त किया है, लेकिन गौरतलब है कि ट्रंप ने लगातार WHO की भूमिका पर संदेह व्यक्त किया था और उनके खिलाफ सवाल उठाया था। और वैश्विक महामारी कोरोना वायरस के प्रकोप से अमेरिका सबसे ज्यादा प्रभावित है। यहाँ कोविड उन्नीस से मरने वालों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। यह आंकड़ा बढ़कर तो सत्ताईस हजार के पार पहुँच चुका है। जॉन्स हॉपकिंस विश्वविद्यालय के बुधवार को जारी आंकड़ों के अनुसार अमेरिका में इस घातक महामारी से मरने वालों की संख्या बढ़कर अट्ठाईस हजार तीन सौ छब्बीस पहुँच गई है। और अमेरिकन मेडिकल एसोसिएशन ने राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप से WHO की फंडिंग अस्थायी रूप से रोकने के निर्णय पर पुनर्विचार करने के लिए कहा है। एसोसिएशन ने राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के उस फैसले को खतरनाक बताया जिसमें उन्होंने WHO की फंडिंग रोकने का आदेश दिया था। ट्रंप ने WHO द्वारा कोरोना महामारी से निपटने के तौर तरीकों की कड़ी आलोचना की थी। ट्रंप ने कहा था कि विश्व स्वास्थ्य संगठन कोरोना वायरस के प्रसार को छिपाते हुए चीन की तरफदारी करने में लगा रहा। कोरोना वायरस के बारे में WHO दुनिया को आगाह करने की बजाय शांत रहा। अमेरिकन मेडिकल एसोसिएशन के अध्यक्ष डॉक्टर पैट्रिस हैरिस ने कहा कि ये कोविड उन्नीस को हराने की दिशा में सही कदम नहीं है और राष्ट्रपति को अपने फैसले पर फिर से विचार करना चाहिए। तो अमेरिकी मेडिकल एसोसिएशन ने भी ट्रंप के इस फैसले पर ऐतराज जताया है। बात करें बांग्लादेश की तो बांग्लादेश में कोरोना वायरस संक्रमण के 219 नए मामले सामने आए हैं, जो एक दिन में अब तक का कोरोना संक्रमण का सबसे बड़ा आंकड़ा है। इसके अलावा देश में 24 घंटों के अंदर एक डॉक्टर समेत 4 लोगों की मौत भी हो गई है। इसके साथ ही देश में इस वायरस से मरने वालों की संख्या 50 हो गई है और संक्रमित मामलों की संख्या 1231 हो चुकी है। ढाका के स्वास्थ्य मंत्री के मुताबिक अब तक उनचास लोगों का इलाज हो चुका है। देश में सबसे ज्यादा नए मामले ढाका, नारायणगंज, गाजीपुर और मयमनसिंह से सामने आए हैं। प्रधानमंत्री शेख हसीना ने सिलहट में एक चिकित्सक की मृत्यु पर दुख जताया और कहा कि डॉक्टर मोइनुद्दीन के परिवार की सभी जिम्मेदारी सरकार उठाएगी। और मालदीव्स की राजधानी माले में कोविड संक्रमण के पहले मामले की पुष्टि होने के बाद राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोलेह ने देश के लोगों से अपने घरों में ही रहने की भावुक अपील की है। अपने संबोधन में राष्ट्रपति सोलेह ने ऐसे वक्त में एक दूसरे का साथ देने और धैर्य रखने की अपील की। माले में एक व्यक्ति में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिसने हाल ही में कोई यात्रा नहीं की है। उसके बाद से ही प्रशासन ने माले में 24 घंटों के लॉकडाउन का ऐलान कर दिया, जिसे बढ़ाया भी जा सकता है। राष्ट्रपति सोलेह ने कहा कि संक्रमण कहां से आया, इसकी जाँच हो रही है। और जी ट्वेंटी देशों ने कोरोना के बढ़ते मामलों पर दुनिया के सबसे गरीब देशों से फिलहाल कर्ज वसूली रोकने का फैसला लिया है। जी ट्वेंटी देशों के वित्त मंत्रियों ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक के बाद कहा कि हम गरीब देशों से कर्ज भुगतान को कुछ समय के लिए लंबित करने का समर्थन करते हैं। विश्व बैंक और 20 यूरोपीय व अफ्रीकी देशों ने जी ट्वेंटी देशों से इस मुद्दे पर संयुक्त अपील की थी।
और विश्व बैंक अध्यक्ष डेविड मलपास ने आईएमएफ के प्रबंध निदेशक क्रिस्टलिना जॉर्जीवा ने प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के जी ट्वेंटी समूह द्वारा गरीब देशों के आधिकारिक द्विपक्षीय ऋण के पुनर्भुगतान को निलंबित करने के निर्णय का स्वागत किया है। एक संयुक्त बयान में उन्होंने कहा कि ये एक तत्परता से उठाया गया अहम कदम है, जिससे लाखों गरीब और कमजोर लोगों को राहत मिलेगी। उन्होंने कहा कि विश्व बैंक और आईएमएफ जी ट्वेंटी देशों के निर्णय का समर्थन करते हुए इसके क्रियान्वयन के लिए तेजी से काम करेगा। और कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के उद्देश्य से जर्मनी में लॉकडाउन की अवधि तीन मई तक बढ़ाई गई है। जर्मन चांसलर एंगेला मर्केल ने जर्मनी के 16 राज्य गवर्नरों के साथ चर्चा करने के बाद लॉकडाउन को तीन मई तक बढ़ाने की घोषणा की है। मैक्रोन ने कहा कि स्कूलों को लेकर हमने लंबी चर्चा की। उन्होंने बताया कि तीन मई के बाद धीरे धीरे स्कूल खोले जाएँगे। जर्मनी उन देशों में से है जहाँ संक्रमण का आंकड़ा बहुत ज्यादा होने के बावजूद मरने वालों की संख्या काफी कम रही है। मर्केल ने बताया कि किन किन मुद्दों पर बात हुई। उन्होंने मास्क के इस्तेमाल पर भी जोर दिया और कहा कि हम लोगों से सार्वजनिक परिवहन और खरीदारी के दौरान मास्क के इस्तेमाल की अपील करते हैं। आने वाले दिनों में और मास्क उपलब्ध कराए जाएँगे। जर्मनी में कुछ दुकानों को खोलने की अनुमति दी गई है, बशर्ते दुकान 800 वर्ग मीटर से बड़ी ना हो। रेस्टोरेंट, होटल, पब इत्यादि को अगले दो हफ्ते बंद ही रखा जाएगा। और रियो डी जेनेरियो का मशहूर क्राइस्ट द रिडीमर बुधवार को हरे रंग में जगमगा गया। कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे सैन्य कर्मियों के सम्मान में ऐसा किया गया। समारोह के लिए यहाँ सैनिक मौजूद थे जो दुनिया भर में सशस्त्र बलों की कानून व्यवस्था बनाए रखने और कोविड 19 के मरीजों के इलाज में चिकित्सा कर्मियों की मदद के लिए आगे आए थे। ब्राजील में लगभग सत्रह सौ सत्तावन कोरोना के कारण मौत हुई है, जबकि 28,600 से अधिक लोग इस वायरस से संक्रमित हैं। इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन खबरों का सिलसिला लगातार दूरदर्शन न्यूज पर जारी रहेगा। आप बने रहिए हमारे साथ। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।